आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, hello everyone. Question है out of P X, P Y, P Z orbital which P orbital take part in S P hybridization. ठीक है, sp hybridization की बात करी गई है जिसमें 50% एस कैरेक्टर होता है एंड 50% पी कैरेक्टर होता है। ठीक है, इसकी बात करी गई है। अब जब हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो जो एस का शेप होता है वो होता है स्फेरिकल, ठीक है, और पी का शेप हो सकता है पी एक्स। इसको हम अगर पी एक्स कंसिडर कर लें सो ये तो हो जाएगा पी एक्स ऑर्बिटल। अब अगर ये एक्स ऑर्बिटल है, ठीक है, और ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, तो हम पी जेड ऑर्बिटल की बात करें तो ये जेड एक्सिस है, ठीक है, तो पी जेड ऑर्बिटल कैसे होगा, इस एक्सिस पे के अलोंग होगा, ये हो जाएगा पी जेड ऑर्बिटल। एंड जब पी वाई ऑर्बिटल की बात करेंगे तो ये हो जाएगा वाई एक्सिस के along, that is P Y orbital, और इसका शेप है डबल डम्बल्ड, ठीक है, इसका shape will be dumbbell shape, double dumbbell नहीं, डबल डम्बल्ड का शेप होता है आपका डी ऑर्बिटल का, ये है dumbbell shape P orbital. Okay, so अब इसमें कह रहा है कि एस पी और हाइब्रिडाइजेशन जो बन रही है उसमें शेप क्या होगा, उसमें जो पी है उसका कौन सा ऑर्बिटल यूज़ हुआ है। तो अगर हम एस पी एक्स ऑर्बिटल करें, ठीक है, इसका हाइब्रिडाइजेशन अगर हम बनाएं तो इसका शेप निकल के आएगा ऐसा, ठीक है, टू हाइब्रिड ऑर्बिटल मिलेगा हमें S P, two hybrid orbital मिलेगा एस पी, ठीक है। तो ये जो यहाँ पर जो यूज़ हुआ है एस पी एक्स ऑर्बिटल, तो अगर S P x orbital use हुआ है तो P Y and P Z orbital will remain as such, ठीक है, रिमेन एज सच, वो वैसे के वैसे ही रहेंगे, ठीक है। तो हम P X, P Y, P Z में यूजुअली हम पी एक्स को कंसिडर करते हैं कि हम, अ, पी एक्स ऑर्बिट जो है, पी एक्स, अ, ऑर्बिटल जो है वो sp hybridization में पार्टिसिपेट कर रहा है, बिकॉज एक्स एक्सिस हम यूजुअली इसको कंसिडर करते हैं, ठीक है। Thank you so much.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।